आजकल हम देखते हैं कि civil engineering के sector में जॉब पाना कितना मुश्किल हो गया है मुश्किल तो छोड़ो यार जिनके पास आजकल skills है उन्हें भी जॉब पाने में बहुत मुशक्कत करना पड़ता है यानि कि job अब उन्हीं के लिए है जिनके पास company की demand को पूरा करने वाले skill है हर company job oriented skill बंदों को ढूंड रही है लेकिन problem यह है कि यह job oriented skill हमें college में नहीं पढ़ाया जाता अब अगर यह सब पढ़ाया नहीं जाता है तो इसमें हम क्या ही कर सकते हैं हमारे पास यह power तो नहीं है कि हम college के silvers को change करवा दें तो अब last way option क्या बचता है जो college यह पढ़ाया जा रहा है वो चुप चाप ग्रहन कर ले और degree को वहां से हम ले ले लेकिन सिर्फ इतना करने से ही हो जाएगा क्या नहीं बिल्कुल भी नहीं क्योंकि बात यहां हमारे career की है इसलिए जो company हमसे skill की demand कर रही है job के लिए वो भी हमें सीखना ही परेगा चाहे वो जैसे भी हो तो अगर आप college के साथ साथ यह सब skill को सीख लोगे तो जादा अच्छा रहेगा और यह सब आप कर सकते हो civil engineering internship की मदद से यह internship आपको building और highway दोनों में ही करना चाहिए ताकि दोनों ही field की knowledge आपको हो सके देखा जाए तो civil engineering के sector में internship का एक बहुत बड़ा role रहता है खासकर तब जब आप कोई qualification continue कर रहे हो यानि कि perceive कर रहे हो या फिर आपको job नहीं मिली हुई है या एक gap आ गया है तो उस दोरान internship एक ऐसा skill है जिसमें आप अपने course related skills को सीख कर industry के demand को पूरा कर सकते हैं जिससे आपको job हासिल करने में बहुत असानी हो जाएगी चली सबसे पहले internship के importance को समझते हैं क्योंकि यह बहुत ज़लूरी है सबके लिए हम लोग देखते आ रहा है कि पिछले कुछ दस्कों से यहाँ पर जो unemployment है वो एक बहुत बड़ा issue रहा है इंडिया के engineers वालों के लिए अगर आप stats देखोगे तो engineers day by day बढ़ ही रहा है लेकिन उनके comparison में जो job है वो नहीं बढ़ रही है और every year देखा गया है कि almost 80% जो engineering graduate है वो unemployed रह जाते हैं इसका सबसे बड़ा main reason है skill gap, lack of practical knowledge का होना जो skill, knowledge company demand करती है engineering graduate से वो उनके पास ना होना और इसी वैसे job नहीं मिल पाती इसी skills को fill up करने के लिए इस type के internship करने परते हैं और बहुत जरूरी भी है यह तो इस internship से आपको क्या-क्या फायदा हो सकता है सबसे पहले आपको इस skill को enhance किया जाता है यहाँ पर आपको guidance दी जाती है आपको software knowledge मिलता है, आपको side-based practical knowledge दी जाती है और जब यह सब आप सीख जाओगे तो आपके अंदर एक confidence build up होता है जो मदद करेगा आपको इस corporate sector में आगे बढ़ने में तो ऐसे में solitude education आप लोग के लिए एक 45 days के internship लेकी आया है जहां पर आपको building construction और highway construction से related वो सबी चीज़ सिखाई जाएंगी जो आपको ज़ुरत है जौब को crap करने के लिए तो आप लोगों के demand पे ही इसका new back start होने जा रहा है तो जो भी internship करना चाहते हैं वो यहाँ पर enroll कर सकते हैं enroll करने से पहले आप इस internship के course content को एक बार जरूर देख ले जो मैं भी आगे बताने वाला हूँ तो जिन्हें नहीं पता solitude education के बारे में मैं उन्हें बता दू कि solitude education एक बहुत बड़ी organization है जो civil engineering से related courses आप लोग को provide करती है वो भी बिल्कुल affordable price में with high quality content इसलिए इनके mission और vision को देखते हुए इंडिया के ex-captain सौरब कांगरी के द्वारा इन्हें सम्मारित भी किया गया है इस internship के eligibility की बात करें तो ये college students, freshers, working professionals, diploma, b.tech, m.tech, site engineers, contractors या फिर कोई owner भी इस internship को कर सकते हैं और internship complete करने के बाद आपको ISO certified certificate भी मिलता है जो कि all over India में valid है और ISO certified से भी important चीज आपको यहां पे दोनों ही field में यानि की building construction और highway construction में आपको आपको आपके project करवाय जाएगा जो कि आपके college में बहुत जादा valuable हो रहता है आपके final year में इस पर credit point भी रहती है जो आप interview देते हो उस दोरान भी इसका बहुत जादा महत्वा है तो यह project भी आपको यहां पर provide किया जाएगा तो यह आप देख लेते हैं कि 45 days के internship में आप क्या-क्या चीज सीखने वाले हो सबसे पहले आपको drawing reading सिखाय जाएगा structure और architecture दोनों उसके बाद construction sequence के बारे में step by step बताया जाएगा कि construction में क्या-क्या activity होती है during construction और post construction में क्या-क्या होता है उसके बाद bar bending schedule है foundation का, column का, beam का, slab का, stair का यारी कि building के हर एक member का BBS करना आपको यहां पर सिखाय जाएगा उसके बाद excavation करवानते वक्त आपको क्या-क्या ध्यान रखना है PCC का measurement, RCC footing, RCC plint beam, इन सब का still details, concrete details, measurement यह सब cover किया गया है इस internship में, फिर sub structure formwork का measurement हम कैसे करते हैं, billing के लिए, column, beam, slab, इन सब का formwork measurement कैसे करते हैं, इस पर IS code यह सब बताया गया है, फिर column and slab का RCC details है, brickwork का measurement बहुत details में cover किया गया है, फिर plaster measurement हो गया, POP, putty हो गया, wall paint हो गया B.O.Q को study करते हैं, B.O.Q कैसे बनाएंगे, schedule of rate से rate को कैसे हम लेते हैं, plumbing and sanitation का part हो गया, contractor billing, types of bill, abstract sheet हो गई, इस सब इस details में हम लोग यहां पर cover करने वाले हैं, इसके बाद last में 5 assignment भी आपको यहां पर करवाया जाएगा और इसके साथ ही आपको project report भी यहां पर मिलने वाला जो आपके college के final year में बहुत कामाएगी, जिसमें credit point भी रहती है और आप interview को तरहां submit भी इसे करना परता है, जहां से आपके question भी आते हैं, अब highway internship की course content को मनों गयां पर देख लेते हैं, इसमें आपको classification of road, highway sanction, road construction step by step, pavement के बारे में जानेंगे, इसके types के बारे में भी जाने components of road, flexible pavement और digit pavement के layer के full details, highway construction machinery के बारे में, geosynthetics क्या होती है, IRC codes के बारे में बताया गया है, cutting slope, test frequency as per morph, concrete types, gradient types, pavement failure type, Campbell as per morph, इसके बारे में बहुत important चीच, highway construction interview series भी या पर रखा गया है आप लोग के लिए, जो की interview बहुत जाद आपको मदद करेगी और इसके साथ ही आपको य surgery education की other institute से तो आपको यहाँ पर lifetime variety मिलती है, सारे courses पर ISO government certified certificate मिलता है, phone के साथ साथ wave access मिलता है, सारे courses का estimation सीखने का मौका मिलता है, as per ISO code, job assistance मिलती है, सब चाहँ बात की आपको इसके बात की आपको यहाँ पर lifetime variety मिलती है, ISO certified certificate मिलता है, doubt solving session होते है, practice के लिए material data, PDF actions, formats वगरा, सब चीच प्रवाइड किया आता है, real time project based learning मिलती है, और इसके साथ ही colorful notes भी आपको यहाँ पर मिलता है, जो interest पैदा करता है, नई नई चीजे सीखने का, तो चलिए आप जान लेते हैं कि इस दोने internship के लिए आपको pay कितना करना इस internship के लिए आपको यहाँ पर pay करना परेगा, 1,992 डूपीज, जिनको building internship करना है, वो उसके लिए pay कर सकते है, जो highway internship करना चाहते है वो उसके लिए pay कर सकते है, आपका परेगा 1,992 डूपीज, अगर अगले तीन दिन में इस course को ले लेते हो, तो यहाँ पर आप 80% safe भी कर सकते हैं तो यहां पर कोर्स में एंडॉल करने के लिए आपको गूगल प्ले स्टोर या इस टोर में जाना है और सच करना है सबसे उपर उनका ऑफिशल आप आ जाएगा या फिर आप इसी विडिके डिस्क्रिप्शन में जा सकते हैं मैंने एप का डिरेक्ट लिक कर दिया है आपको इंस्टॉल कर सकते हैं वहां पर जाके इंस्टॉल करने के बाद आपको अपने नमबर से साइन अप कर लेना है और साइन अप करने के बाद आप डैशबर में इस 45 देस के इंटर्शिप को देख पाओगे वहां से आप एंडॉल कर सकते हो इस दोनों कोर् तो guys आज के लिए इतना ही है, मिलते हैं नेक्स वीडियो में, तब तक के लिए, जैये